एक्र आप मीठा के चौक किन हैं और आप भी इस शकरपारी को घर पे बनाना चाते हैं तो आप इस mathood से बनाएगे बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुती एज़िमेख़र हैं यह सकते हैं इसके डं director रैसिप्ट भी टेस्टी यहिसे और रचे कितना चपा रिएडी हूब बिल्कुल मार्केट जैसा बल्के मैं तो कहूंगे कि मार्केट से भी जादा अच्छा है क्योंकि मार्केट में तो पता नहीं कौन सा तेल यूज करते हैं बहुत है खाने में तो विडियो को फूल वाच किजिएगा अस्लाम लुक्र में रिवाइन कैसे आप लोग आई हो आप सभी ठीक होंगे और आप लोग की दुआओं के वजह से हम लोग भी ठीक है तो मैं काफी दिनों से सोच रही थी कि मैं शकरपाले घर पर बनाओं पर सच मता हूं ना मैं आज तक नहीं बनाया है मैंने इसे घर पर तो जब मैं आज बना रहे थी फर्स ताइम तो मैंने तुछा कि आप लोग के साथ इसके रिष्म पर शेयर करूँ तो चलिए फिर बनाना स्टाट करते हैं यहां पर मैंने लिया है मैदा आप चाहे तो आठा कभी यूज कर सकते हैं बट मैं मैदा बना रहे हूं आपको जो प हुआ है तो हमें इसे ऐसमे एक करना है यब इसके आप उठाएं ना तो इस वे गोल लटू जिस तरह से बनते बन ज़ी तो तब तक इससे बना रही हूँ टो मैं सब्स्टाइब ही बना रही हूं देखती हूं कैसा बनता है मैश सहल ये मेरी मम्हीं हमशेट घर बना कर रखती थी सिस्टे अब मै आपई दाल दींग। थोड़ा सा पानी थोड़ा पानी लेखरके से इसके अची सिटों लगा लेती है अग left आज कल मुझे मीठा खाना बहुत पसंद रहा है तो मैंने सुचा कि आज घर पर बना देती हूं और अमान को भी अच्छा लगता है मीठा खाना तो मैं घर पर ही इसे बना रही हूं तो यह देखी डू हमारा रेडी हो गया है और इस तरह से मैंने एक पेड़ा काट लिया है बड़े साइस का और अब इसे अच्छे से बेल लेना है तो इस तरह से मैंने बेल लिया और इसे कट करना है तो कट करने डाइम आप जिसके आपको शेप देना चाहें दे सकते हैं बट मुझे लगता है कि जैसा शेप इसका होता है वो वैसे ही रहे तो जादा अच्छा है इसे आपकी मरज़े आप यासा कर सकते हो तो इस तरह से मैं कट कर लूँगी इस शेकर पाले ना मेरे दो बच्पन से फेवरेट है मुझे बच्पन से यह बहुत पसंद है जितने बच्पन में पसंद था अभी भी पसंद है तो ऐसी कोई चीज है क्या जो आप लोगों को अभी बहुत पसंद आती जो बच्पन में अच्छी लगती थी और अभी वे अच्छी लगती है मेरे साथ तो ऐसा होता है कि मुझे कुछ खाने की चीज ऐसी है जो मुझे बच्पन में बहुत अच्छी लगती थी तो उसमें से एक शकरपारा भी आता है तो मुझे यहां पर कट करना है तो इस तरह से मैंने कट कर लिया है और यहां पर देखिए कड़ाय भी मैंने तेल गरम कर लिया है तो तेल को बहुत ज़्यादा गरम नहीं है तेल ठंड घंडा है मैंने में फ्लेम पर लखा था और यहां पर छ्वादा दूर दियाम तो गरम यह के ज़्यादा गरम तो इतनी ब मैं ठेखिए नहीं बहुंता है कि और देख्ण एल मारे तो एल में तो ज स dependencies करेई एक हम लोग को इसका उनलख को हाइ रभाव करें आँ अर्भाव इस पहले में इसी प्रेंप और आपर चैया और अब यहां पर जब जूपर तैरने लगे इस अब वेल्ड तरह है तो मैंने इस तरह से चलाते हुए इसे फ्राइ कर रहे हूँ मुझे लगता है इसे बनाने के लिए थोड़ा पेशन्स की ज़रूरत है क्योंकि यहां पेना शुरू में इसे फ्लेम लो रखा फिर इसे हाई किया तो इस तरह से बनाए कि अच्छे से फ्राइ होगा वरना बहुत खराब हो जाता है यह उपर से कच्छा रह जाएगा अंदर में अच्छे से फकता नहीं है तो यह देखिए इस तरह से ने कि अच्छे कलरका आ गया है अजिकने में बहुत encouragement अब हएक बना लिये है तो इस तरह से आप चाशनी डिए मैंने यहां पर लिया है दो ड कॉपप चीनी तो जब डो ने रियनी हूं तो यहां पर मैं पानी उसे कम लेना है तो यहां पर एक कब पानी ले रही हूं मैं उसी कब से जिसे मैं ने चीनी लिया था तो यहां चाशनी में बहुत जादा ध्यान रखना पड़ता है अब इसे इस तरह से चलाते रहना है अब मैं इसमें डाल रहे हूं छोटी इलाची आपके पास इलाची पाउडर को ज़रूर से डालिए मेरे पास नहीं है तो मैं इलाची ही डाल रही हूं और अब मैं यहां पर डाल रहे हूं केवडा वाडर एक धकन मैं यहां पर केवडा वाडर डाला है और अब इसे चलाते रहना हैं बहुत ही easy recipe है घर पर इसे आसानी से बना सकते हैं बस fry करने टाइम पुरा ध्यान रखना है और चाश्नी बनने टाइम ध्यान रखना है उसके बाकी यह न बहुत ही अच्छे से बनता है तो मैं चेक कर लिए हूँ कि चाशनी हुई की नहीं तो गई चाशनी हमारी बंद करके रेडी हो गई है और अब मैंने यहाँ पे फ्लेम को बंद कर दिया है और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शकरबाले तो गरम-गरम चाशनी में ही मैं डाल ली हूँ चाशनी को और थुरा-थुरा करके डाल ली हूँ और इससे चलाते हो रहना है ताकि यह अच्छे से मिक्स हो जाए चाशनी में अब यह आधा शक्रपलरां मैं डाला है और आधा बाकी है है इसमें और फोर्शी कर लेना है इसे चलाते रहना है Ah जो आधा फ़्यूपी वैं उसे भी मैं डाल लही है को यह सारे शक्रपलें इसमें आगता है और इदो इन सब को अच्छे से मेえー यह कर लोंगी चाष्णी के साथ तो गैस को मैंने आफ क्या हुआ है यहां पर गैस आफ है और इसमें मिक्स कर रहे हूं मैं कड़ाई में जिसमें मैंने चाष्णी बनाया था तो यह अब देखी कितने अच्छे से मिक्स हो रहा है अब जैसे ही चाष्णी छंडी होगी ना तो यह इसमें चिपकनी शुरू हो जाएगी यह सूखेगी तो फिर आपको दिखेगा इसका चाष्णी का तो बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और मुझे लग रहा है यह बहुत ही टेस्टी बनाया है तो इसे थोड़ी दर के लिए हाँ भूत हो गयप गदो आप देख सकते उसा मैंने कुछ भी नहीं किया बस इस तरह से सूकने के बाद इस तरह हो गया 睡 घंड़ने के बाद उसी कड़ाई में तो आप आप देख सकते हैं के शकरवारा कितना खुबसरत बना है बहुत ही टेस्टी दिख रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी है मुझे सोचा नहीं था मैंने कि बहुत अच्छा बना पाऊंगी पर मैं फास्ट टाइम बनाई थी तो मेरी साब से यह बहुत ही ज़्यादा टेस खाईए सबको खिलाएए बहुत ही अच्छा लगता यह तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा यह बना करके तो अब मैं यहां इसे एर टाइट कंटेनर में डाल रही हूं छंडा हो चुका है तो आप इसे ना स्टोर करके एक महने तक रख सकते हैं और मैंने भी इतना बना आपेस अच्छा लाफ वैसे एक बाता है तो ना स्टीम टोर की ना सूल दीया आप इसे बेंड़ा रहा यह जात्व प्ला बना आप समूल आप इसे एक को यह प्लाएं लोगता अवका इसे एक वाता ओड़ा यहां बाता ओर आप नहीं होगता खिला गाप नहीं है। और व